वेलकम टू माय चैनल दोस्तो, तो आखिरकार हम लोग ओम बनना पहुच चुके है और आज मैं बताऊंगा आपको की ओम बनना की हिष्ट्री क्या है और लोग यहाँ पर दर्शन करने क्यू आते हैं, तो चलिए जानते हैं कि आखिरकार लोग यहाँ पर दर्शन करने क्यू आते हैं और अपने आपको सिर्फ क्यों मानते हैं सन 1991 में हुए एसे ही एक जान लेवा एक्सिलेंट में राजस्थान के पाली जिले के ओम सी राठोड की मौत हो गई थी जहां ओम का एक्सिलेंट हुआ था वहां आज उनका एक छोटा सा मंदिर है मंदिर में ओम की तस्वीरों के पास ही उनकी बुलेट रखी हुई है जिस पर हजारों लोग मंदत के लाल दागे बात कर जाते हैं तो आखिर कौन है ओम सी राठोड ओम सी राठोड को लोग इज़त से ओम बनन पाली जिले के चोटिला गाव के ठाकूर जोकसी जी राठोड का बेटा था बनना के पास 350 सीजी की एक बुलेट थी चोटिला के आसपास मोटर साइकल से कही जाते हुए ओम बनना सडक किनारे उगे पेड से जा टकराए और उनकी मौके पर ही मौत हो गई शिनाक्त करने के लिए पुलिस वालों ने उनकी मोटर साइकल थाने में ले गए मगर रात को मोटर साइकल अपने आप उसी पेड के पास पहुच गई जहां उम बनना का एक्सिडेंट हुआ था पुलिस वाले इस बात से काफी हैरान हुए मोटर साइकल को फिर से थाने लाया गया और इस ब प्रफेल गए उसी दोराम ओम बनना की माने कहा कि उन्होंने सपने में ओम बनना को देव स्वरूप में देखा है इन गटना के चलते सडक के किनारे पेड़ के पास ही ओम बनना की याज में एक चबुत्रा बनवा दिया गया जहां उनकी बुलेट रख दी गई मंदिर के आसपास के गाव वाले बनना को ही अपना बगवान मानते है मगर इसके अलावा राजस्थान के दूर दरास के इलाकों से भी लोग यहां आकर बुलेट की पुजा करते है और इस पाइक पर मननत का लाल दागा बानते है लोग कहते है कि यहां मांगी हुई मननत पास के थाने में जब भी नई भरती होती है तो पूलिस वाले इस मंदिर पर आकर आर्थी जरूर से करते हैं मंदिर के पास से जाने वाली कई लोगों ने उम बनना की परच्चाई को देखने की बात कही है इसकी अलावा आसपास के गाव वाले बताते है कि बनना ने उनकी काफी मदद की है कईों को एक्सिडेंट से भी बचाया है बनना की मौत के वक्त चोटिला की इस सड़क पर ख अमदिर को आता है तो उनके लिए सोने के लिए पूरी वयवस्ता की हुई है आप देख सकते हैं सामने की और और उनके वाहन को पारकिंग के लिए या फिर रखने के लिए पीछे के और बड़ा सा ग्राउंड है मैं आपको दिखाता हूँ यह दिखे एक बहुत ही बड़ा ग्राउंड है यहाँ पर जहाँ पर उनके वाहन को पार्किंग किया जा सकता है तो बहुत ही अच्छी व्यावस्ता यहाँ पर की हुई है मंदिर के रास्ते निकलने वाले वाहन यहाँ रुक कर सिर जुकाते है ऐसा नहीं करने पर माना जाता है कि वाहन के रास्ते में जानने वा रुकावटे आ सकती है मंदिर में पुलिट की आर्थी करने के लिए बन्ना के परिवर वालों के अलावा एक पुजारी भी है मंदिर के आसफास पुजा के सामान प्रसाद और उम्मना को समर्पित लोग गितों की दुकाने लगी हुई है